Hello guys, welcome back to my channel. तो भाई ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको कोई अच्छे कॉलेज में थोड़ी सी लोअर ब्रांच मिल रही है और किसी लोअर कॉलेज में थोड़ी अच्छी ब्रांच मिल रही है तो इन दोनों में से आपको क्या चूज़ करना चाहिए। मैं आपके हिसाब से बताऊंगा कि आपको ब्रांच वर्सेस कॉलेज में आपको क्या चूज़ करना चाहिए जिससे आपकी प्लेसमेंट्स अच्छी रहें और बाकी सारे फैक्टर्स भी मैं आपके लिए देखता चलूँगा। जैसे अच्छे कॉलेज हो गए आपके tier one colleges, D T U, N S U T, आपकी आई आई टीज़, इन सब में आपको कोई लोअर ब्रांच मिल रही है और आपको किसी टीयर टू टीयर थ्री कॉलेजेस में लाइक I P के कॉलेजेस हो गए, इनमें आपको सी एस आई टी या अच्छी ब्रांचेस मिल रही है, तो इनमें से आपको क्या चूज़ करना चाहिए वो डिटेल में मैं इस वीडियो के अंदर बता देने वाला हूँ। भाई बहुत सारे फैक्टर्स को कंपेयर करूँगा, तो फिर वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना। एंड भाई अगर आप चाहते हो कि आप jac delhi josaa से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट या नोटिस को मिस ना करो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जरूर सेट कर लेना। मैं आपको इसी चैनल पे सारी चीज़ें नोटिफाई कराता रहता हूं ताकि आपको कहीं और कुछ भी सर्च करने की जरूरत ना पड़े भाई। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। भाई ये टॉपिक ना थोड़ा सा वास्ट हो सकता है क्योंकि आप इतने सारे बच्चे देख रहे हो, अब अलग-अलग बच्चे को अपने हिसाब से डाउट होगा कि मुझे इस कॉलेज में ये मिल रहा है और इस कॉलेज में ये मिल रहा है, तो इसमें से क्या चूज़ करूँ। इसलिए मैंने ना वीडियो को पार्ट में डिवाइड करा है ताकि मैं सब सारे बच्चों को कवर कर पाऊँ, ठीक है। तो पहला पार्ट है कि जैसे लाइक आपको D T U, N S U T या other lower tier tier one colleges में लाइक आपकी नई आई आई टीज़ हो गई, नई एन आई टीज़ हो गई, इन सब में आपको मिल रही है कोई लोअर ब्रांच लाइक आपकी इलेक्ट्रिकल तक हो गई, मैकेनिकल सिविल तक हो गई, ठीक है। और बाकी कॉलेजेस में आपको मिल रही है लाइक टीयर टू या टीयर थ्री कॉलेज हो गए, उनमें आपको सी एस आई टी मिल रही है, ठीक है। तो इन दोनों में से क्या चूज़ करना चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। दूसरी बात ये आती है, अगर आपको थोड़े लोअर टीयर वन कॉलेजेस में like D T U, N S U T, N I Ts हो गए, इन सब में आपको और लोअर ब्रांच मिल रही है लाइक सिविल, केमिकल, बायोटेक, ये सारी ब्रांच मिल रही है, और आपको टीयर थ्री कॉलेज में सी एस आई टी मिल रही है, तो आपको क्या चूज़ करना चाहिए। तो भाई देखो, अगर आपका जो टीयर थ्री कॉलेज है ना वो थोड़ा अच्छा है, उसी कॉलेज की प्लेसमेंट्स अच्छी हैं, ठीक है, तो आपको ना उसमें सी एस आई टी ले लेने चाहिए, ठीक है। क्योंकि ना जो टीयर थ्री कॉलेजेस होते हैं ना उनमें से भाई कुछ कॉलेज ऐसे होते हैं जो कि अच्छे भी होते हैं और कुछ कॉलेज होते हैं जो बहुत ही बेकार होते हैं, ठीक है। टीयर थ्री के अंदर ही बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो उसमें से आपको चूज़ करना आना चाहिए कि कौन से टीयर थ्री कॉलेज की प्लेसमेंट अच्छी है ताकि हम उस कॉलेज को ले सकें ओवर किसी अच्छे टीयर वन कॉलेज में लोअर ब्रांच लेना। क्योंकि भाई टीयर वन कॉलेजेस में कंपनीज तो आपकी बहुत ज़्यादा आ रही होती हैं, ये तो गारंटीड है, ठीक है। दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ कंपनीज आ रही होती हैं, ठीक है। बट जो लोअर ब्रांचेज होती है ना लाइक सिविल, केमिकल, बायोटेक हो गई, इनको भाई कंपनीज उतना अलाउ नहीं करती हैं, ठीक है। बच्चे क्या करते हैं पता है, वो ना एक पीडीएफ ले मिल जाती है उन्हें पता नहीं कहाँ से, सोचते हैं कि भाई इस कंपनी इस ब्रांच को तो मैं ये लोअर ब्रांच ले लेता हूँ, इसमें तो इतनी सारी कंपनीज मुझे अलाउ कर रही हैं। बट भाई ये सच नहीं होता, ठीक है। वो जो पीडीएफ होती है ना वो सिर्फ ये दिखाती है कि अलाउ कर रही है, ठीक है। बट अलाउ करने के बाद भी ना जब आपका इंटरव्यू बहुत सारे बच्चे क्रैक कर लेते हैं ना, फिर जब उन्हें शॉर्टलिस्ट करना होता है तो भाई वो अपर ब्रांच वाले बच्चों को ही शॉर्टलिस्ट कर लेते हैं, अनलेस एंड अनटिल जो लोअर ब्रांच वाला बच्चा है उसकी स्किल्स उनसे बहुत ज़्यादा अच्छी है, ठीक है भाई। तो भाई यहाँ पे बच्चे को ना इंटरनली डिटेल में पता नहीं लग पाता कि इस कॉलेज की इस ब्रांच की कितनी अच्छी प्लेसमेंट है या फिर अच्छी नहीं है, ठीक है।
और साथ में अगर मैं देखूँ ना तो जो ज़्यादातर आपके टीयर थ्री कॉलेजेस होते हैं ना वो होते हैं प्राइवेट, ठीक, ठीक है। तो इनकी जो मार्केटिंग होती है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है भाई, ठीक है। ये अपनी मार्केटिंग में ना अपने जो एवरेज पैकेज है, मीडियन पैकेज है, उसको कुछ भी लिख देते हैं, ठीक है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, आपको ना ब्लाइंडली किसी भी कॉलेज की वेबसाइट पे जाके उसका एवरेज पैकेज जो भी लिखा हुआ है या मीडियन पैकेज जो भी लिखा हुआ है उसे नहीं मानना है भाई, ठीक है। क्योंकि ये प्राइवेट कॉलेज होते हैं वो भाई कुछ भी लिख सकते हैं। कुछ प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं जो रियली जेन्युइन होते हैं, ठीक है, जिनकी प्लेसमेंट सही में अच्छी होती है, ठीक है। और कुछ होते हैं जो सिर्फ दिखाने के लिए लिख देते हैं, ठीक है। तो उसमें से आपको ना डिफ्रेंशिएट करना आना चाहिए, क्योंकि जब ये अपनी मार्केटिंग इतनी अच्छी तरह से करते हैं और अपने पैकेजेस इतने अच्छे दिखा देते हैं कि हाईएस्ट पैकेज इतने का गया और एवरेज पैकेज बारह लाख है, तेरह लाख है, तो भाई बच्चा ना उन्हीं की उन्हीं के कॉलेजेस को ले लेता है, ठीक है। और यहाँ पे बच्चा फंस जाता है, बाद में उसे पता लगता है कि भाई इस कॉलेज में तो प्लेसमेंट ही नहीं है। तो भाई यहाँ पे बच्चे के फ्यूचर पे बात आ जाती है कि जो अगले चार साल वो आठ दस लाख रुपए लगाने वाला है किसी कॉलेज के अंदर, तो वो लगाना उसके लिए ठीक है या नहीं है, वो उसके पैसे सही जगह लग रहे हैं या नहीं लग रहे हैं, ठीक है। तो भाई इस चीज़ में मैं आपकी रियली हेल्प करना चाहता हूँ, ठीक है। मैं खुद आपके साथ पर्सनली कॉल पे बात करके आपके सारे डाउट्स क्लियर कर सकता हूँ कि आपको भाई कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए, इसमें लेना चाहिए नहीं या नहीं लेना चाहिए, ठीक है। खुद पर्सनली हम आपके साथ डिस्कस कर सकते हैं कि आपके हिसाब से कौन सा कॉलेज बेस्ट रहेगा भाई। एंड भाई हमारे नेटवर्क्स हैं बहुत सारे कॉलेजेस के अंदर जो आपको इंटरनली उस कॉलेज की प्लेसमेंट, रियल प्लेसमेंट्स बता सकते हैं, ठीक है। और वो आपको कहीं वेबसाइट वगैरह पे नहीं मिलेगी, ठीक है भाई। वो तभी मिलती है जब आपके फोर्थ ईयर के जान पहचान वाले लोग उस कॉलेज में हो। लाइक अगर आप मेरे को बोलो कि भैया dtu के सिविल वाले से फोर्थ ईयर वाले से मेरी बात करा दो, मैं करा दूंगा। आप बोलोगे कि भैया nsut के मैकेनिकल फोर्थ ईयर से बात करा दो, मैं करा दूंगा, ठीक है। उनको सबसे ज़्यादा पता होता है प्लेसमेंट के बारे में कि क्या कैसी प्लेसमेंट है, ठीक है। वेबसाइट पर तो लोग स्टैट्स कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है भाई। एंड भाई ऐसे ही बाकी कॉलेजेस में भी हमारे काफ़ी अच्छे इस्टेब्लिश नेटवर्क्स हैं भाई, ठीक है। और आप ना इस Counselling Support में आप जब मर्जी चाहो तब मर्जी मेरे को कॉल कर सकते हो, ठीक है। पर्सनली आप ट्वेंटी फोर सेवन कभी भी कॉल कर सकते हो, कॉल का रिस्पॉन्स दिया जाएगा और फिर आपको आराम से बैठ के इत्मीनान से आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दिए जाएंगे, ठीक है। जो यूट्यूब पे पॉसिबल नहीं है हर एक बच्चे के डाउट्स क्लियर करना, वो सब आप जानते हो भाई। एंड भाई आपको Personalized choice filling भी दी जाएगी, तो अगर आप लेना चाहते हो तो आप मेरे को Instagram पे मैसेज कर सकते हो कि भैया मुझे आपकी पर्सनल Counselling परचेज करनी है, तो फिर उसके लिए आपको पिंड कमेंट में आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी, मेरी Instagram आईडी मिल जाएगी, वहाँ पे आप मेरे को मैसेज कर सकते हो या मेल कर सकते हो। अगर भाई आपको dtu nsut में बहुत ही लोअर ब्रांच मिल रही है, लाइक बायोटेक हो गई, सिविल हो गई, और साथ में आपको आईपी के किसी अच्छे कॉलेज के अंदर, अच्छे कॉलेज मतलब चार पांच टॉप के कॉलेज लाइक महाराजा अग्रसेन हो गया, एमएसआईटी हो गया, बीपीआईटी हो गया, इनमें अगर आपको कंप्यूटर साइंस मिल रही है तो आपको वो चूज़ कर लेनी चाहिए, ठीक है। और साथ में अगर आपको और किसी कॉलेज में लाइक वीटी में हो गया, वीआईटी में हो गया, आपका एसआरएम में हो गया, इनमें आपको सीएस मिल रही है ना, तो वो आपको चूज़ कर लेने चाहिए भाई आंख बंद करके, ठीक है।
अच्छा।
एंड भाई जो सारे कॉलेजेस मैंने बताए like V I T S R M mate वगैरह, इन सब में भी आपको सी एस ई नहीं मिल रही है और किसी लोअर टीयर थ्री कॉलेज में सी एस ई मिल रही है, लाइक प्राइवेट कॉलेजेस हो गए अपने एम ई टी वगैरह हो गया, नोएडा के कॉलेजेस हो गए और बाकी प्राइवेट कॉलेजेस हो गए, तो भाई यहाँ पे सोचने वाली बात आ जाती है, ठीक है, क्योंकि इन कॉलेजेस में ना यार अपॉर्चुनिटीज़ आपको नहीं मिल रही होंगी, ठीक है, ना ही आपको पीयर ग्रुप अच्छा मिलेगा, ना ही आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही होंगी, ठीक है। जबकि अगर आप D T U N S U T की लोअर ब्रांच में भी रहोगे ना, लाइक बायोटेक में भी हो आप, ठीक है, तो भाई मेरे ख्याल से ना आप नॉन टेक की जितनी प्लेसमेंट निकाल सकते हो ना वो उनसे अच्छी होंगी जो वहाँ पे जो टीयर थ्री कॉलेजेस में प्राइवेट कॉलेजेस में कंपनीज आ रही हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे आते हैं ज़्यादातर मास रिक्रूटर, ठीक है, वो बहुत सारे बच्चों को उठा के लेके जाते हैं बस, पर पैकेज आपका साढ़े तीन लाख चार लाख ऐसे ही दे रहे होते हैं, ठीक है, वो एवरेज पैकेज कॉलेज वाले ज़्यादा दिखा देते हैं। लाइक जो भी प्राइवेट कॉलेज हो गए, आप बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज हैं जैसे एम ई टी हो गया, जे एन आई ओ टी हो गया और भी काफ़ी सारे हैं, ठीक है, तो वो ऐसे एवरेज पैकेज ज़्यादा दिखा देते हैं वेबसाइट्स पे, ठीक है। But D T U N S U T में ना थोड़ी अपॉर्चुनिटीज़, पीयर ग्रुप और आपका कल्चर थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा मिल रहा होगा, ठीक है, कोडिंग कल्चर, क्योंकि भाई जो आपका चार बच्चे आपके साथ पढ़ने वाले होंगे ना, तो भाई आप भी खुद अपने लिए कुछ करने की सोचोगे, ठीक है। बट प्राइवेट कॉलेजेस में आप देखोगे तो पीयर ग्रुप भाई बहुत ही मतलब ज़ीरो होता है, बिल्कुल कोई मतलब सीरियसनेस की कमी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। बट अपने D T U N S U T में जैसा मैंने बताया कि अच्छा पीयर ग्रुप मिलेगा, साथ में अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा है, ठीक है। लाइक आपको अगर कोई मतलब नॉन टेक में जाना है आप नॉन टेक में जा सकते हो, ठीक है, टेक में जाना है तब भी आप आपको पाँच दस या दस पंद्रह बीस परसेंट कंपनीज अलाउ कर रही होती है बायोटेक को भी, ठीक है, उसमें आप अच्छी प्लेसमेंट निकाल सकते हो और अच्छी कंपनीज भी अलाउ करती है, लाइक गूगल हो गया, वो ओपन ओपन टू ऑल होती है, ठीक है, वो भी आप क्रैक कर सकते हो भाई, ठीक है। तो अगर आपको किसी टीयर थ्री लोअर कॉलेज में लाइक I P के या फिर किसी प्राइवेट कॉलेज में सी एस मिल रही है और आपको D T U N S U T N I T वगैरह इन सारे टीयर वन कॉलेजेस में आपको बहुत ही लोअर ब्रांच मिल रही है, तो मेरे ख्याल से आपको टीयर वन कॉलेजेस चूज़ कर लेने चाहिए भाई। एंड बाय दिस अब अगली कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स की तरफ आ जाते हैं, ठीक है। अगर आपको मिल रही है किसी अच्छी आईआईटी में थोड़ी सी लोअर ब्रांच, ज़्यादा लोअर ब्रांच की बात नहीं कर रहा मैं, मतलब थोड़ी सी लोअर ब्रांच मिल रही है, लाइक आपको सिविल हो गया, आपको मैकेनिकल हो गया, ये आपको ब्रांच मिल रही है, ठीक है, अच्छी आईआईटीज़ मतलब टॉप की सेवन आईआईटीज़ के अंदर, ठीक है, साथ में आपको D T U N S U T के अंदर आपको मिल रही है कंप्यूटर साइंस, ठीक है, तो आपको क्या चूज़ करना चाहिए? तो भाई यहाँ पे ना आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है, मतलब आपके गोल्स के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपको चाहिए कि मेरे को भाई टैग चाहिए आईआईटी का, मुझे लोग आईआईटीएन बुलाएं, ठीक है, तो फिर भाई आपको जाहिर सी बात है आईआईटी चूज़ कर लेनी चाहिए, ठीक है। अगर आपको चाहिए कि भाई मेरे को थोड़ी अपॉर्चुनिटीज़ और कॉलेज लाइफ थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी चाहिए, ठीक है, एंड भाई साथ में अगर आप चाहते हैं कि आपको अपॉर्चुनिटीज़ थोड़ी सी और ज़्यादा मिले और आपको मतलब कि ये है कि मेरे को टेक नॉन टेक सारे ऑप्शंस मेरे लिए खुले हैं, मेरे को भी डिसाइडेड नहीं है कि मुझे कहाँ जाना है, ठीक है। और भाई अगर आपको कोई ऐसा कॉलेज चाहिए जिसमें पूरे इंडिया के बेस्ट माइंड्स आपके साथ पढ़ रहे हो, तो भाई यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आपको आईआईटी ले लेनी चाहिए भाई, ठीक है। बट अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ आपको टेक प्लेसमेंट चाहिए एट द चार साल के बाद आपको एक अच्छी प्लेसमेंट चाहिए, ठीक है, टेक प्लेसमेंट में जाना है आपको, तो भाई आपको D T U N S U T की C S E for sure आपको ले लेनी चाहिए भाई। एंड भाई अगर आपको किसी न्यू आईआईटी या न्यू एनआईटी के अंदर कंप्यूटर साइंस मिल रही है, साथ में आपको D T U N S U T nsut के अंदर कंप्यूटर साइंस मिल रही है और आपको सिर्फ टेक प्लेसमेंट चाहिए, तब भी मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप dtu nsut की CSE ले सकते हो, ठीक है। जो कि नई IITs है ना, लाइक IIT मंडी हो गई, ये सब हो गई, ठीक है, इनकी प्लेसमेंट अच्छी है, बट dtu nsut कंपैरिजन में भाई थोड़ी सी कम रह जाती है, ठीक है। और लोकेशन फैक्टर भी आपका दिल्ली में रह जाता है इन कॉलेजेस के अंदर, dtu nsut के अंदर, ठीक है। मेरे भाई काफ़ी जानने वाले पढ़ते हैं न्यू IITs में, लाइक IIT मंडी हो गई, ठीक है, और काफ़ी जानने वाले dtu nsut में भी पढ़ते हैं। तो भाई उसके बेसिस पे मैं, मैं बता रहा हूँ कि जो कंपनीज आती है ना वो यहाँ पे ज़्यादा अच्छी हो, आ रही होती है, ठीक है, उनके कंपैरिजन में। एंड भाई अगर आगे चलें तो अगर आपको किसी लोअर एनआईटी में, मतलब ज़्यादा लोअर एनआईटी में नहीं, थोड़ी सी लोअर एनआईटी में, मतलब बीच की एनआईटी में आपको सर्किटल ब्रांच तक मिल रही है, ठीक है, और dtu nsut में भी आपको सर्किटल ब्रांच के आसपास कोई ब्रांच मिल रही है, लाइक आपको एनआईटी कुरुक्षेत्र में आपको ईसी मिल रही है, उस रैंक पे आपको मेरे ख्याल से dtu nsut में इलेक्ट्रिकली मिल पाएगी, ठीक है। तो अगर वो आपको मिल रही है तो भाई आपको क्या चूज़ करना चाहिए? तो भाई यहाँ पे ना बहुत ही ज़्यादा टफ कॉल हो जाता है, ठीक है, वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपके इंटरेस्ट के हिसाब से आपको क्या चूज़ करना चाहिए, ठीक है। अगर मैं आपकी जगह होता तो भाई मैं तो dtu nsut की इलेक्ट्रिकल को चूज़ कर लेता, क्योंकि भाई अपने dtu में ना काफ़ी सारी कंपनीज आती हैं, ठीक है, लाइक ढाई सौ तीन सौ कंपनीज आती हैं, ठीक है, और सेवेंटी एटी परसेंट के करीब आपको इलेक्ट्रिकल को अलाउ भी करती हैं, ठीक है। और प्लेसमेंट जो होती है ना वो इलेक्ट्रिकल वाले बच्चों की हो रही होती है, मतलब काफ़ी मैंने खुद देखे हैं जो इलेक्ट्रिकल वाले बच्चे माइक्रोसॉफ्ट में जाते हुए, स्प्रिंकलर में जाते हुए, ठीक है। तो भाई प्लेसमेंट के लिए ना इलेक्ट्रिकल dtu की बहुत सही है यार, मतलब। तो भाई अब मेरे ख्याल से मैंने मोस्ट ऑफ द बच्चों के जो जनरलाइज्ड डाउट होते हैं ना वो मैंने क्लियर करने की पूरी की पूरी कोशिश कर दी है इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो अब वीडियो को इतना ही रखते हैं। अगर आप चाहते हो कि टीयर वन, टीयर टू, टीयर थ्री में कौन-कौन से कॉलेज आते हैं वो जानना चाहते हो तो मैंने यहाँ पे वीडियो लगा दिया, आप वो देख सकते हो, ठीक है भाई। तो अब इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। यहाँ तक आ गए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। Thanks for watching.